नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं आप सभी अच्छे से होंगे, स्वस्थ होंगे। दोस्तों, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा डीएलएड एडमिशन सत्र 2022 से 24 में नामांकन के लिए second round DElEd spot admission की एक बार फिर से आवेदन तिथि जारी की गई है। ऐसे अभ्यर्थी जिन्होंने अभी तक नामांकन नहीं लिया है, उनको यहां पर नामांकन लेने के लिए आखिरी मौका बिहार विद्यालय परीक्षा समिति की ओर से जारी किया गया है। इस वीडियो में हम आपको स्टेप बाय स्टेप पूरी जानकारी देंगे कि सेकेंड राउंड स्पॉट एडमिशन के लिए कौन-कौन से अभ्यर्थी पात्र हैं और कैसे जो है आवेदन होगी, कैसे नामांकन होगी, वो सारी चीज़ें। तो चलिए देख लेते हैं। तो जैसा कि दोस्तों आप सभी अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं, विज्ञप्ति संख्या तेरह बाय दो हज़ार तेईस, और यहाँ पर हम शॉर्ट इन्फॉर्मेशन आप सभी को कोशिश करेंगे दें। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर रिक्तियों की विवरण देख लेना है कि कहां पर कितनी सीटें खाली है, उसके बाद ही आप आवेदन कीजिएगा। यहां पर बताना चाहेंगे कि फर्स्ट, सेकेंड और थर्ड राउंड के बाद प्रथम राउंड का स्पॉट एडमिशन हुआ था, उसके बाद जो सीटें बच गई है उन सीटों पर जो है द्वितीय स्पॉट राउंड की तिथि जारी की गई है। अब यहाँ पर कौन-कौन से अभ्यर्थी पात्र होंगे वो समझ लीजिए। बहुत सारे स्टूडेंट कमेंट कर रहे थे कि सर हम प्रवेश परीक्षा दिए हैं लेकिन कॉलेज चॉइस फॉर्म नहीं भरे थे, यानी कि C A F form, common application form नहीं भरे थे, आवेदन शुल्क जमा नहीं किए थे या जमा किए थे या कॉलेज चॉइस नहीं दिए थे। तो वैसे स्टूडेंट को यहाँ पर मौका दिया गया है जिन्होंने प्रवेश परीक्षा तो पास कर लिया लेकिन सी ए एफ फॉर्म नहीं भरे थे या और आवेदन शुल्क जमा नहीं किए थे। तो वैसे स्टूडेंट यहाँ पर क्या करेंगे, आवेदन शुल्क जमा करके सी ए एफ फॉर्म डाउनलोड करेंगे और स्पॉट एडमिशन के लिए अप्लाई करेंगे। उसके बाद वैसे अभ्यर्थी जिन्होंने सी ए एफ फॉर्म और आवेदन शुल्क जमा किया था लेकिन उसका चयन जो है किसी भी सूची में नहीं हुआ या फिर प्रथम राउंड के अंतर्गत नहीं हुआ, स्पॉट एडमिशन जो हुआ है, उनको यहाँ पर मौका मिलेगा। या वैसे अभ्यर्थी जिन्हों जिन जिन्होंने फर्स्ट, सेकेंड या थर्ड राउंड में आवंटित हुआ था संस्थान और नामांकन नहीं लिया था, या प्रथम स्पॉट राउंड की प्रक्रिया में चयन होने के बाद भी नामांकन नहीं लिया था, उनको यहाँ पर मौका मिलेगा। कहे तो किसी भी तरीके से अगर अभी तक आपने नामांकन नहीं लिया है, प्रवेश परीक्षा दिए हुए हैं, तो आप यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं स्पॉट एडमिशन के लिए। इसके बाद यहाँ पर देखिए, फर्स्ट, सेकेंड और थर्ड राउंड के आलोक में आवंटित संस्थानों में अथवा प्रथम स्पॉट राउंड नामांकन में अभ्यर्थी द्वितीय स्पॉट स्पॉट राउंड के लिए पात्र नहीं है। जो भी नामांकन ले चुके हैं वो यहाँ पर पात्र नहीं होंगे। अब कैसे होगी सेकेंड राउंड स्पॉट एडमिशन, वो चीज़ें समझ लेते हैं। इच्छुक अभ्यर्थी समिति के पोर्टल पर जा कर के संस्थानवार जो है रिक्तियों की संख्या देख लेंगे, कहाँ पर कितनी सीटें खाली है। अगर वहाँ पर आप नामांकन लेना चाहते हैं तो सी ए एफ फॉर्म और आवेदन शुल्क जमा करना होगा, अगर जमा नहीं किए हैं तो, और जमा किए हुए हैं तो यहाँ पर दोबारा आपको जमा करने की ज़रूरत नहीं है। तो जमा किया है तो वे समिति के पोर्टल पर जाकर बारकोड या रेफरेंस नंबर या फिर कहे तो एप्लीकेशन नंबर डाल करके स्पॉट एडमिशन हेतु सी ए एफ फॉर्म डाउनलोड करेंगे, ठीक है। इसके बाद इच्छुक अभ्यर्थी जो है द्वारा पूर्व आवेदन पत्र सी ए एफ फॉर्म जो भरा गया है, जो फॉर्म नहीं भरे थे, सॉरी जो फॉर्म नहीं भरे थे वो क्या करेंगे, सी ए एफ फॉर्म भरे जो है भरेंगे, कहे तो आवेदन शुल्क जमा करेंगे तो उनको यहाँ पर खुद ही सी ए एफ फॉर्म डाउनलोड करने का ऑप्शन आ जाएगा। जैसे ही आप सी ए एफ फॉर्म डाउनलोड कर लेते हैं उसके बाद जिस संस्थान में आपको नामांकन लेना है उस संस्थान में सभी डॉक्यूमेंट्स के साथ जो है आपको क्या करना है, स्कोर कार्ड और सी ए एफ फॉर्म लगा करके अप्लाई कर देना है। एप्लीकेशन फॉर्म जो होगा वो आपको कॉलेज के वेबसाइट पर मिल जाएगा या कॉलेज में ही मिल जाएगा। उस फॉर्म के साथ आपको सभी डॉक्यूमेंट्स लगा करके ऑफलाइन कॉलेज में जा करके आवेदन दे देना है। जैसे ही आप आवेदन देते हैं तो वहाँ पर आपको रिसिप्ट मिल जाएगा। जैसे आप सभी आवेदन जमा कर देते हैं तो आपके स्कोर कार्ड के अनुसार से मेधा सूची तैयार की जाएगी, फिर आपका जो है मेरिट लिस्ट में नाम आता है तो आप एडमिशन ले पाएंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर देख लीजिए आवेदन जो जमा होगा उसके संबंध में तिथि क्या है। तो सी ए एफ फॉर्म जो पहले नहीं भरे थे, आवेदन शुल्क जमा नहीं किए थे, उनके लिए सत्रह जनवरी से लेकर उन्नीस जनवरी तक सी ए एफ फॉर्म के लिए आवेदन करना है, और सॉरी यहाँ पर पेमेंट करना है और आ, जो है सी ए एफ फॉर्म डाउनलोड करना है। उसके बाद कॉलेज में जो आवेदन होगा ऑफलाइन वो होगा बीस जनवरी से लेकर इक्कीस जनवरी तक। इसके बाद मेधा सूची जो तैयार की जाएगी वो तेईस जनवरी दो हज़ार तेईस तक जो है मेधा सूची तैयार की जाएगी, ठीक है। उसके बाद मेधा सूची के आधार पर यानी कि डायरेक्ट फाइनल मेरिट लिस्ट ही बन जाएगा यहाँ पर। उसके बाद जो फाइनल मेरिट लिस्ट पर नामांकन होगा वो होगा चौबीस से लेकर अट्ठाईस जनवरी दो हज़ार तेईस तक। और नामांकित स्टूडेंट का पोर्टल पर जो है नाम चढ़ जाएगा वो तीस जनवरी दो हज़ार तेईस तक। तो ये जो है नया शेड्यूल जारी किया गया है, जिसके अनुसार से अगर आप एडमिशन लेना चाहते हैं बची हुई सीटों पर तो आप नामांकन ले सकते हैं। कहां पर कितनी सीटें खाली है वो पोर्टल पर जो है अपलोड है, आप पोर्टल पर जा कर के आप देख सकते हैं कहां पर कितनी सीटें खाली है। आशा करता हूं संबंधित जानकारी आपको मिल गई होगी। तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, नए साथी हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा। और भी कोई समस्या है तो कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा, उस पर हम कोशिश करेंगे अलग से वीडियो बना दें। तो मिलते हैं फिर से एक नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।